हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? आज हम शुरू करेंगे पाठ 14 काल एवं वाच्य। क्या कहता है पाठ? काल किसे कहते हैं? वाच्य क्या होता है? आइए पाठ पढ़कर जानते हैं। आओ चर्चा करते हैं। अपूर्ण वर्तमान काल और संदिग्ध वर्तमान काल में क्या अंतर है अथवा कृतवाच्य और कर्मवाच्य कैसे बनते हैं, मित्रों से चर्चा कीजिए। इन चित्रों के नीचे लिखे वाक्यों को पढ़ते हैं। कल दिवाली थी, माँ खाना बना रही है, कल हम गेटवे ऑफ इंडिया देखने जाएँगे। दिए गए वाक्यों की क्रियाओं थी, है और जाएँगे से अलग-अलग कालों समय का बोध हो रहा है। इनसे क्रमशः कार्य के पूर्ण होने, अभी जारी रहने तथा आने वाले समय में संपन्न होने का बोध होता है। काल का बोध कराने वाले इन्हीं क्रिया रूपों को क्रिया के जिस रूप से उनके करने या होने के समय का बोध होता है उसे काल कहते हैं। काल के भेद। काल के तीन भेद होते हैं, भूतकाल, वर्तमान काल, भविष्यत काल। भूतकाल जो समय बीत गया, वर्तमान काल जो समय चल रहा है, भविष्यत काल जो समय आएगा। भूतकाल क्रिया के जिस रूप से बीते हुए समय का बोध हो उसे भूतकाल कहते हैं। जैसे पहले मैं हरिद्वार में रहता था, आशु ने अनुच्छेद लिखा था। उपयुक्त वाक्यों में रहता था, लिखा था क्रियाएं बीते हुए समय में हो रही हैं, अतः ये भूतकाल है। भूतकाल के भेद। भूतकाल के छह भेद होते हैं। क भूतकाल, सामान्य भूतकाल, आसन्न भूतकाल, अपूर्ण भूतकाल, पूर्ण भूतकाल, संदिग्ध भूतकाल, हेतु हेतुमत भूतकाल। सामान्य भूतकाल क्रिया के जिस रूप से बीते हुए समय में क्रिया के संपन्न होने का बोध हो उसे सामान्य भूतकाल कहते हैं। जैसे बच्चों ने खेल खेला, आशु ने अनुच्छेद लिखा था। आसन्न भूतकाल। आसन्न भूतकाल का अर्थ है समीप, निकट। क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि क्रिया भूतकाल में आरंभ होकर अभी अभी समाप्त हुई है उसे आसन्न भूतकाल कहते हैं। जैसे माता जी माता जी अभी अभी बाजार गई हैं, राम गिटार बजाकर आ गया। अपूर्ण भूतकाल क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि कार्य भूतकाल में हो रहा था, कार्य भूतकाल में हो रहा था किंतु यह नहीं पता चलता कि कार्य समाप्त हुआ है या नहीं, वह काल अपूर्ण भूतकाल कहलाता है। जैसे विराट कोहली बल्लेबाजी कर रहा था, दादी सैर कर रही थी। पूर्ण भूतकाल क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि कार्य भूतकाल में ही पूरा हो चुका था वहां पूर्ण भूतकाल होता है। जैसे 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान लागू हुआ था।
राम सिंह लोहे का सामान बनाता था। संदिग्ध भूतकाल। बीते हुए समय में जिस काम के होने के विषय में संदेह हो, वहाँ संदिग्ध भूतकाल होता है। जैसे अभिषेक स्कूल पहुँच गया होगा, सचिन तेंदुलकर का शतक पूरा हो गया होगा। हेतु हेतुमत भूतकाल। भूतकाल की एक क्रिया दूसरी क्रिया पर आश्रित होती है तो वहाँ हेतु हेतुमत भूतकाल होता है। जैसे पेड़ पौधे अधिक लगाते तो इतना प्रदूषण नहीं होता, बाहर की चीज़ें नहीं खाते तो अस्वस्थ नहीं होते। वर्तमान काल, क्रिया के जिस रूप से कार्य के चल रहे समय में होने का बोध हो, उसे वर्तमान काल कहते हैं। जैसे मेरे पापा कंप्यूटर पर काम कर रहे हैं, मेरी माताजी मेरी छोटी बहन को पढ़ा रही हैं। उपयुक्त वाक्यों में कर रहे हैं, पढ़ा रही है क्रियाएँ चल रहे समय में कार्य के होने का बोध कर रही हैं, अर्थात इनमें वर्तमान काल का बोध हो रहा है, अतः ये वर्तमान काल है। वर्तमान काल के भेद। वर्तमान काल के तीन भेद होते हैं, सामान्य वर्तमान काल, अपूर्ण वर्तमान काल, संदिग्ध वर्तमान काल। सामान्य वर्तमान काल, क्रिया के जिस रूप से उसके वर्तमान काल में सामान्य रूप से घटित होने का बोध होता है, उसे सामान्य वर्तमान काल कहते हैं। जैसे नेहा अनुच्छेद लिखती है, चिड़िया आसमान में उड़ती है। अपूर्ण वर्तमान काल, क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि क्रिया अभी समाप्त नहीं हुई, अभी चल रही है, उस काल को अपूर्ण वर्तमान काल कहते हैं। जैसे अनिल साइकिल चला रहा है, रीमा कार्टून देख रही है। संदिग्ध वर्तमान काल, वर्तमान में क्रिया के होने का संदेह हो, उस काल को संदिग्ध वर्तमान काल कहते हैं। जैसे प्रधानमंत्री भाषण दे रहे होंगे, पापा ऑफ़िस से आ रहे होंगे। भविष्यत काल, क्रिया के जिस रूप से आने वाले समय का बोध हो, उसे भविष्यत काल कहते हैं। जैसे मेरे पापा का स्थानांतरण दिल्ली हो जाएगा, मैं नए विद्यालय में प्रवेश लूँगा, मैं अच्छे आचरण वाले नए नए दोस्त बनाऊँगा, मैं दिल्ली के प्रसिद्ध स्थानों पर घूमूँगा। उपयुक्त वाक्यों में हो जाएगा, लूँगा, बनाऊँगा तथा घूमूँगा क्रियाएँ आने वाले समय में होने का बोध करा रही हैं, अतः ये भविष्यत काल है। भविष्यत काल के भेद। भविष्यत काल के दो भेद होते हैं, सामान्य भविष्यत काल, संभाव्य भविष्यत काल। सामान्य भविष्यत काल, क्रिया के जिस रूप से आने वाले समय में सामान्य रूप से क्रिया होने का बोध हो, उसे काल को, उस काल को सामान्य भविष्यत काल कहते हैं। जैसे हम बाजार से सामान लाएँगे, अनीता नृत्य सीखने जाएगी। संभाव्य भविष्यत काल, जहां आने वाले समय में क्रिया होने अथवा करने की संभावना का बोध हो, उस काल को संभाव्य भविष्यत काल कहते हैं। जैसे संभव है कि मैं प्रथम श्रेणी में पास हो जाऊं, शायद कल मेहमान आएंगे। वाच्य। वाच्य का शाब्दिक अर्थ है बोलने वाले का विषय। वाच्य क्रिया के उस रूपांतर को कहते हैं जिससे यह बोध हो कि क्रिया द्वारा किए गए विधान का विषय क्या है, कर्ता, कर्म या भाव। नीचे दिए गए चित्रों के नीचे लिखे वाक्यों को पढ़ते हैं। विजय किताब पढ़ता है, रमेश द्वारा गेंद से खेला जाता है, दादाजी से चला नहीं जाता। वाच्य क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि क्रिया कर्ता, कर्म या भाव में से किसके अनुसार हुई है, उसे वाच्य कहते हैं। कर्ता और कर्म कारक क्रिया के सबसे अधिक निकट होते हैं। क्रिया की गति कभी कर्ता के अनुसार होती है और कभी कर्म के अनुसार। कभी कभी क्रिया की गति भाव के अनुसार भी होती है। यही गति वाच्य कहलाती है। वाच्य के भेद। वाच्य में कर्ता, कर्म अथवा भाव को प्रधानता के आधार पर हिंदी में वाच्य के तीन भेद माने जाते हैं। कृतवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य। कर्तृवाच्य, जिस वाच्य में कर्ता वाच्य के उद्देश्य के रूप में विद्यमान हो उसे कर्तृवाच्य कहते हैं। इसमें कर्ता की प्रधानता होती है। जैसे मदन ट्रक चलाएगा, लड़कियां खेल रही हैं। दिए गए वाक्यों में क्रिया का लिंग एवं वचन कर्ता के लिंग एवं वचन के अनुसार, जैसे चलाया क्रिया के लिंग वचन कर्ता मदन के अनुसार, खेल रही है के लिंग वचन कर्ता लड़कियों के अनुसार है। अतः ये कृतवाच्य की क्रियाएं हैं। कर्तृवाच्य में सकर्मक तथा अकर्मक दोनों प्रकार की क्रियाओं का प्रयोग होता है। जैसे सुधीर आ रहा है अकर्मक, सुमन ने पाठ पढ़ा सकर्मक। कर्मवाच्य, जिस वाच्य में कर्म ही प्रधान हो और कर्म ही वाच्य का और कर्म ही वाक्य का उद्देश्य हो जाता है, वह कर्मवाच्य कहलाता है। इस वाच्य में क्रिया का लिंग और वचन सदा कर्म के अनुसार होता है। जैसे औरतों द्वारा गीत गाया गीत गाए जा रहे हैं, माली द्वारा फूल चुने जाते हैं। उपयुक्त वाक्यों में क्रिया का लिंग वचन और पुरुष कर्म के अनुसार है। गाए जा रहे हैं, सुनाई जा रही है, क्रियाएं क्रमशः गीत, कहानी कर्म के अनुसार है, अतः ये कर्मवाच्य है। कर्मवाच्य में मुख्य क्रिया सकर्मक होती है। जैसे सीता के द्वारा नृत्य नहीं किया जाता है, सकर्मक। पिताजी के द्वारा दरवाजा खोला गया, सकर्मक। भाववाच्य, वाक्य के जिस रूप में यह पता चले कि वाक्य का उद्देश्य कर्ता या कर्म नहीं, अपितु भाव है, वह भाववाच्य कहलाता है। इस वाच्य में क्रिया ना तो कर्ता के अनुसार होती है और ना कर्म के अनुसार, बल्कि यह भाव के अनुसार होती है। जैसे मुझसे बोला नहीं जाता, बच्चों से चुप बैठा नहीं जाता, उपयुक्त वाक्यों में बोला नहीं जाता, बैठा नहीं जाता आदि क्रियाएँ कर्ता के विषय में कुछ नहीं कह रही, ना ही कर्म के विषय में कुछ कह रही हैं, इनमें केवल भाव प्रधान है, अतः ये भाववाच्य है। भाववाच्य में केवल अकर्मक क्रिया का प्रयोग होता है, जैसे चलो अब चला जाए अकर्मक, थोड़ी देर टहल लिया जाए अकर्मक। वाच्यों की पहचान। कर्तृवाच्य में कर्ता बिना विभक्ति के होता है, कर्मवाच्य में कर्ता के साथ से या के द्वारा विभक्ति का प्रयोग होता है। कर्मवाच्य में मुख्य क्रिया सकर्मक के साथ जाना क्रिया का लिंग, वचन, कला अनुसार रूप जुड़ा होता है। भाववाच्य में भी कर्ता के साथ से या के द्वारा कारक चिन्ह होता है। भाववाच्य की क्रिया सदा अन्य पुरुष पुल्लिंग एक वचन में रहती है। कर्मवाच्य में जा का प्रयोग वैकल्पिक रूप में होता है, जबकि भाववाच्य में इसका प्रयोग अनिवार्य रूप से होता है। वाच्य परिवर्तन। कर्तृवाच्य से कर्मवाच्य बनाना। नंबर एक, सर्वप्रथम कर्तृवाच्य की मुख्य क्रिया को सामान्य भूतकाल में परिवर्तन किया जाता है। जैसे वैभव पुस्तक लिखता पढ़ता है, वैभव से पुस्तक लिखी पढ़ी गई। नंबर दो, उस परिवर्तित क्रिया के साथ जाना क्रिया का काल, पुरुष, वचन और लिंग के अनुसार जो रूप बने उसे जोड़कर साधारण क्रिया को संयुक्त क्रिया में बदला जाता है, जैसे लिखी गई। नंबर तीन, यदि कर्ता के साथ कोई विभक्ति लगी हो तो उसे हटाकर से अथवा के द्वारा लगाया जाता है, ने हटाकर से लगाया जाता है, जैसे वैभव से पुस्तक लिखी गई। नंबर चार, जब क्रिया द्विकर्मक होती है तो कर्मवाच्य बनाते समय क्रिया के लिंग, वचन, पुरुष, प्रधान कर्म के अनुसार रखे जाते हैं, जैसे माँ बच्चे को दूध पिलाती है, कर्तृवाच्य। माँ से बच्चे को दूध पिलाया जाता है, कर्मवाच्य। कर्तृवाच्य आयशा फूल चुनती है, कर्मवाच्य आयशा से फूल चुने जाते हैं। अभिनव ने चोर को पीटा, अभिनव से चोर पीटा गया। कर्तृवाच्य से भाववाच्य बनाना विभक्ति चिन्ह से लगाया जाता है। क्रिया सदैव पुल्लिंग, एक वचन तथा अन्य पुरुष की होती है। नंबर तीन, जा क्रिया के विभिन्न रूपों का प्रयोग होता है, जैसे जाता, जाए आदि।
कर्तृवाच्य, मैं इस गर्मी में नहीं सो सकता। भाववाच्य, मुझसे इस गर्मी में सोया नहीं जा सकता। मुझसे बैठा नहीं जा सकता, हमसे बैठा नहीं जाता। कर्मवाच्य से कर्तृवाच्य बनाना। नंबर एक, से के द्वारा विभक्ति चिन्ह को हटाकर उसके स्थान पर ने विभक्ति लगा दें। नंबर दो, क्रिया के लिंग वचन कर्ता के अनुसार बदल दिए जाते हैं, परंतु यदि क्रिया सामान्य भूतकाल की है तो लिंग वचन कर्म के अनुसार ही रहते हैं। जैसे राम से पढ़ा गया, राम ने पढ़ा। कर्मवाच्य, आज हमें वचन पढ़ाया गया। कर्तृवाच्य, आज हमने वचन पढ़ा। पुलिस द्वारा चोर को पकड़ा गया, पुलिस ने चोर को पकड़ा। भाववाच्य से कर्तृवाच्य बनाना, से के द्वारा परसर्ग हटा दिए जाते हैं। क्रिया के लिंग वचनकर्ता के अनुसार बदल दिए जाते हैं। भाववाच्य, आओ अब चला जाए। कर्तृवाच्य, आओ अब चलें। मुझसे सुबह उठा नहीं जाता, मैं सुबह उठ नहीं सकती। पाठ पढ़कर हमने सीखा, काल क्रिया के होने के समय का बोध कराता है। काल के तीन भेद होते हैं, भूतकाल, वर्तमान काल, भविष्यत काल। भूतकाल बीते हुए समय में कार्य होने का बोध कराता है। वर्तमान काल चल रहे समय में कार्य होने का बोध कराता है। भविष्यत काल आने वाले समय में कार्य के होने का बोध कराता है। क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि क्रियाकर्ता कर्म या भाव में से किसके अनुसार हुई है, उसे वाच्य कहते हैं। जिस वाच्य में कर्म ही प्रधान हो और कर्म ही वाक्य का उद्देश्य हो, उसे कर्मवाच्य। वह कर्मवाच्य जिस रूप से यह पता चले कि वाक्य का उद्देश्य कर्ता या कर्म नहीं अपितु भाव है, वह भाववाच्य कहलाता है। धन्यवाद बच्चों, अब हम मिलेंगे अगले पाठ में।